दोस्तों आप भी इस तरीके से गूगल मैप पर अपने घर, मकान, मंदिर, मस्जिद या फिर अपनी शॉप का नाम गूगल मैप पर आप खुद डाल सकते हो, ताकि कोई भी पर्सन आपकी शॉप तक पहुंचने की कोशिश करे तो डायरेक्ट गूगल मैप पर सर्च करके आपके पास पहुंच सकता है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि गूगल मैप पर आप अपने घर की लोकेशन कैसे डालेंगे। मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि मैं इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ बताऊंगा। लेकिन इससे पहले आपने अभी तक भी हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दे, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में मैप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ये एप्लीकेशन सभी के फ़ोन में पहले से ही अवेलेबल रहता है, तो आपके फ़ोन में जहां भी है आप वहां से इसे ओपन कर लेंगे। जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने इसका यूजर और इंटरफेस इस तरीके से शो होगा। अब आपको सबसे पहले इस बॉक्स पर क्लिक करके इसे सैटेलाइट मोड पर सेलेक्ट कर लेंगे ताकि आपको गूगल मैप का नक्शा सही से समझ में आ सके। इसके बाद में आपको अपने फ़ोन की लोकेशन को ऑन करना है, जिसके लिए आप यहाँ पर लोकेशन वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके फोन का जी पी एस लोकेशन ऑन हो जाएगा। अब आपको एक बार इसी लोकेशन वाले आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको बता देगा कि अभी आप किस जगह पर हो। जैसे कि अभी हम यहाँ पर हैं, यहाँ पर आपको जो ब्लू कलर का पॉइंटर दिख रहा है ये आपकी लाइव लोकेशन बताएगा। तो यहाँ पर हमारा घर है और अभी हम इसी जगह पर हैं, इसलिए यहाँ पर ये पॉइंटर दिखा रहा है। और हमने हमारे घर का नेम भी गूगल मैप पर डाल रखा है, इसलिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है गोचर होम। तो इस तरीके से आप भी अपने घर का नेम गूगल मैप पर डाल सकते हो। अब आपका घर इस मैप में कौन सी जगह है आप खुद ढूंढेंगे, यानी कि आप जिस जगह को गूगल मैप पर डालना चाहते हैं उस जगह पर प्रेस करके रखेंगे। जैसे कि हमारे घर की लोकेशन हम गूगल मैप पर पहले डाल चुके हैं, तो अभी हम हमारे गांव का एक खेल मैदान को गूगल मैप पर डालना चाहते हैं। तो मैं आपको उस जगह पर लेकर चलता हूं जिस जगह का नाम मैं गूगल मैप पर डालना चाहता हूं। जैसे कि हमारे गाँव से इधर जंगल है, जंगल के पास में ही एक खेल मैदान है। जैसे कि आप अभी यहाँ पर देख सकते हो, इस जगह पर अभी गूगल मैप पर कोई भी नाम शो नहीं हो रहा, आप अच्छी तरीके से देख सकते हो। अब हम इस जगह का नाम खेल मैदान के नाम से गूगल मैप पर डालना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर प्रेस करके रखेंगे तो ये जगह पॉइंटर हो जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अब हम इस जगह का नाम टाइप करेंगे तो ऊपर स्क्रॉल करेंगे और फिर यहाँ से एड मिसिंग पैलेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके सामने नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा और फिर यहाँ पर अपने पैलेस का नेम डालेंगे। जैसे कि हम ग्राउंड का नेम डाल रहे हैं तो यहाँ पर टाइप करेंगे खेल मैदान। अगर आप अपने घर का नेम डाल रहे हैं तो आप अपने घर का नेम टाइप करें, इन सभी का प्रोसेस सेम ही है। तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे खेल मैदान। इसके बाद में यहाँ पर कैटेगरी चूज करेंगे कि खेल मैदान किस कैटेगरी में आता है। यहाँ पर काफी सारी कैटेगरीज दी हुई है, आप चाहे तो कैटेगरी का नाम डायरेक्ट यहाँ पर टाइप करके सर्च भी कर सकते हो। जैसे कि हम खेल मैदान के लिए यहाँ पर प्लेग्राउंड कैटेगरी चूज करेंगे तो यहाँ पर टाइप करेंगे प्लेग्राउंड। अगर आप अपने घर का address गूगल मैप पर डाल रहे हो तो आप यहाँ पर कैटेगरी में होम स्टे टाइप करेंगे तो आपके सामने कैटेगरीज आ जाएगी। जैसे कि हमने यहाँ पर खेल मैदान के लिए प्लेग्राउंड सेलेक्ट कर लिया, इस तरीके से आपको भी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आप चाहे तो प्लेग्राउंड के बारे में अदर डिटेल्स भी डाल सकते हैं और आप चाहे तो यहाँ पर प्लेग्राउंड को फोटो भी अपलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये डिटेल्स इजीली फिल कर लेंगे। इसके बाद में आप यहाँ से सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपकी रिक्वेस्ट गूगल मैप को भेज दी जाएगी। अब गूगल आपकी लोकेशन को चेक करेगा। अगर आपके द्वारा डाली गई लोकेशन सही है तो गूगल उसको अप्रूव करेगा। अप्रूव होने में पांच मिनट से लेकर एक दिन का समय लग सकता है। तो आप कैसे चेक करेंगे कि आपके द्वारा डाली गई लोकेशन अप्रूव हुई या फिर नहीं? तो आपको यहाँ पर प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ से your profile पर क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद में यहाँ से एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके सामने वो सभी लोकेशन आ जाएगी जो आपने गूगल मैप पर डालने की रिक्वेस्ट डाली है। जैसे कि अभी अभी हमने Khel maidan की रिक्वेस्ट डाली है जो अभी पेंडिंग दिखा रहा है। तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे और इसको अप्रूव होने देंगे। जैसे कि इससे पहले हमने अपने घर या अपनी डेयरी का नेम भी गूगल मैप पर डाला है जो अप्रूव हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों पंद्रह मिनट बाद हमारे पास में एक मेल आ चुका है जिसमें बताया गया कि आपके द्वारा डाली गई लोकेशन गूगल मैप ने एक्सेप्ट कर ली है। अब मैं आपको बता दूं कि गूगल मैप पे हमने जो नेम डाला था वो शो होने लगा या फिर नहीं। तो हम उस ग्राउंड पर चलते हैं जिसकी लोकेशन हमने ऐड की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस ग्राउंड की लोकेशन पर पहले कोई नाम नहीं आ रहा था, जैसे कि आपने पीछे देखा होगा। तो हमने इस जगह का नाम Khel maidan के नाम से गूगल मैप में ऐड कर दिया है, जैसे कि आप यहाँ पर लाइव देख सकते हो। तो आप इस तरीके से अपना घर, मंदिर, मस्जिद, Gurudwara या फिर कोई भी पब्लिक पैलेस, तिराया, स्कूल या फिर आपकी कोई चाय की थड़ी या फिर किराना स्टोर है तो उसे भी आप इस प्रोसेस से गूगल मैप पर ऐड कर सकते हो, ताकि कोई भी पर्सन आपकी शॉप या अपने होम का नेम गूगल मैप पर टाइप करके डायरेक्ट आपके पास पहुंच सकता है। और एक बार आप अपने घर या अपनी शॉप का नाम गूगल मैप पर ऐड कर लेते हो तो फिर कोई भी पर्सन गूगल मैप पर डायरेक्ट सर्च करके आपके घर या फिर आपके शॉप की लोकेशन पर डायरेक्ट वो पहुंच सकता है बिना किसी से पूछे हुए।
तो I hope आज की वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और आपके दिमाग में फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स है, आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल पर नए हो तो फिर देरी किस बात की, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बगल में लगे इस घंटे को दबाकर ऑल पे सेलेक्ट जरूर कर ले ताकि आपको आगे भी ऐसे यूजफुल वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। जब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।